नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि क्या मसीही लोग होली मना सकते हैं कि नहीं मना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस प्रकार से bible में लिखा हुआ है, यहाँ पर हम देखते हैं कि कुलुस्सियों दूसरा अध्याय है ना, कुलुस्सियों दूसरा अध्याय में यहाँ पे लिखा हुआ है, इसलिए खाने पीने या पर्व या नए चांद या सब्बत के विषय में तुम्हारा कोई फैसला ना करे, क्योंकि ये सब आने वाली बातों की छाया पर मूल वस्तुएं मसीह की है। तो यहाँ पर जो है इस बात को बताया गया है कि कोई भी तीज त्यौहार पर्व जो है bible के अनुसार हमें नहीं दिया गया है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि दूसरा अध्याय उसका, कुलुस्सियों दूसरा अध्याय उसका 20 में जब हम यहाँ पे पढ़ते हैं, 20 से लेकर के 22-23 तक यहाँ पे जब हम पढ़ते हैं, 23 तक, तो यहाँ लिखा हुआ है कि जब कि तुम मसीह के साथ संसार की आदि शिक्षा की ओर से मर गए हो, यानी कि मसीह के साथ हम संसार के आदि शिक्षा की ओर से हम मर चुके हैं, मसीह के साथ संसार की शिक्षा के लिए मर चुके हैं, संसार की शिक्षा हमारे लिए नहीं है, तो फिर क्यों उनके समान जो संसार के हैं जीवन बिताते हो? जो संसार में है उनके समान जीवन क्यों बता, बिताते हो जब आप प्रभु यीशु मसीह को क्या ग्रहण कर चुके हो, आप उसके अनुसार चल रहे हो, आप उसके वचनों को फॉलो कर रहे हो, तो संसार के अनुसार जीवन क्यों बिताते हो? और क्या लिखा हुआ है, तुम ऐसी विधियों के वश में क्यों रहते हो कि यह ना छूना, वो उसे ना चखना और उसे हाथ ना लगाना, ये सब वस्तुएं काम में लाते लाते नष्ट हो जाएंगी, क्योंकि ये मनुष्यों की आज्ञाओं और शिक्षाओं के अनुसार अनुसार है। इन विधियों में अपनी इच्छा के अनुसार गढ़ी हुई भक्ति रीति और आत्महीनता और शारीरिक योग्यभास के भाव से ज्ञान का नाम तो है, परंतु शारीरिक लालसाओं को रोकने में इनसे कुछ भी लाभ नहीं होता। आप याद रखें ये वचन। और यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगा कि ये जो होली है, जो हम रंग लगाते हैं, that is business, वो बहुत बड़ा एक बिजनेस है, है ना। रंग का जो तात्पर्य है, इसका जो कहानी है, जब होलिका को जला दिया गया था, या इसमें मतलब जो विष्णु का भक्त था, विष्णु का भक्त जो प्रहलाद था, और प्रहलाद जो है वो अपने मामा, अपने जो मामा है उसके मतलब उसके विरुद्ध था वो, समझो, क्योंकि प्रहलाद जो था वो विष्णु का भक्त था और उसको हर समय हरि को जपने के लिए वो इस प्रकार से अपने आप को बनाया रखा था। तो इसका हिरण्यकश्यप जो है वो उसका मामा था, तो हिरण्यकश्यप को मार दिया गया विष्णु के द्वारा। और हिरण हिरण्यकश्यप उससे पहले, मरने से पहले ही वो क्या करता था, प्रहलाद को बहुत सजाता था, सजा, सता दे, मतलब सजा देता था, सताता था, क्योंकि वो विष्णु का उपासना करता था और उतना समय क्या है, होलिका को एक पावर मिला था। और वो पावर जस्ट लाइक एक कहानी है। अब मैं इसको कितना अच्छा है कितना सच्चा है ये सब बातें नहीं करने वाला हूँ। मैं यहाँ ये बता रहा हूँ कि होली इसीलिए ही लोग मना रहे हैं, ठीक है। फिर वो होलिका आ, आ, मतलब उसको किसी भी रीति से उसको फेंक दिया गया, मार दिया गया, भाला में सुला दिया गया, लेकिन वो नहीं मरा। कौन? प्रहलाद। लेकिन यहाँ पर जो है हिरण्यकश्यप बोलता है कि बहन होलिका तू इसको लेकर के अग्नि में बैठ जा, क्योंकि अग्निदेव से तो तेरे को ताकत मिला है, तू तो आग में नहीं जल सकती। तो वो क्या करती है, उसको गोद में लेकर के आग में बैठ जाती है ताकि ये जल जाए। लेकिन जलता कोई और है, लकड़ी जल जाता है और उसकी बुआ जल जाती है, हिरण्यकश्यप की बहन जल जाती है, लेकिन प्रहलाद नहीं जलता। तो ये तब से होली को मनाया जाता है। और मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा है कि विष्णु को इसमें पूजा जा रहा है कि प्रहलाद को पूजा जा रहा है कि हिरण्यकश्यप को पूजा जा रहा है कि होलिका को पूजा जा रहा है, क्योंकि होलिका का पूजा करते हैं, पवित्र है ऐसा बोल करके। तो ये ये सारी बातें हैं, एक अलग अलग रीति से यहाँ पे बताया गया है और अलग अलग और भी बहुत सारी कहानी है, बट I don't know, मैं नहीं जानता इस विषय में और इस विषय में जानना भी नहीं है, क्योंकि ये मनुष्य की बनाई हुई काल्पनिक कहानियां हैं और इस कहानियों के द्वारा आज सब लोग होली मना रहे हैं। और होली देखो, उसमें जो है रंग का कोई मिलावट नहीं था, पता नहीं इसमें होली में होलिका में इस प्रकार से दहन का वो बना दिए, फिर उसके बाद रंग का बिजनेस, फिर और हर एक प्रकार का मुखौटा का बिजनेस, डाणी का बिजनेस, वो ऐसे मुंह से बजाने वाला पोंगा का बिजनेस, और बाल विग वगैरह भी पहनते हैं लोग, चूड़ी कलर, ये कलर, रंग रंग, बहुत सारे रंग, पानी कलर है, फिर वो बैलून उसके अंदर रंग डालते हैं। ये एक बिजनेस है, लोगों को बेवकूफ़ बना बना करके उनको, मतलब ये भी बोला जाता है कि होली जो है एक प्रेम का त्यौहार है, इसमें प्रेम कम और लड़ाई झगड़ा और गंजेड़ी और नशेड़ी और सटारी और जुआरी लोग आपको ज़्यादा मिलेंगे। तो प्रेम जो है, प्रेम के लिए कोई त्यौहार की जरूरत नहीं है। अगर मनुष्य का मन आ, सच्चा है तो किसी से भी प्रेम से रह सकता है। और सिर्फ होली के दिन ही क्यों प्रेम कर रहे हैं? प्रेम करना है तो जिंदगी भर करें जब तक आप जीवित हैं। तो यहाँ पर जो है bible हमें साफ साफ मना करती है कि ये जो होली है ये बहुत ही एक मूर्ति पूजा के बराबर है और मूर्ति पूजा ही है, क्योंकि ये सांसारिक मनुष्यों ने बनाया है और ये मसीह लोगों के लिए नहीं है। अगर हम मसीह हैं तो ये सारे हर एक प्रकार के मनुष्य के बनाए हुए रीति रिवाज से हमें दूर रहना चाहिए। इससे कोई भी आत्मिक लाभ नहीं होगी, इससे तनाव, सताव और हर प्रकार के खर्चे ही होंगे। आपके जीवन में कोई शांति सुकून नहीं आएगा। अगर प्रेम करना है तो पहला कुरिन्थी तेरह अध्याय आप पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि, कि प्रेम कैसा होता है। प्रेम का सच्ची मायने और सही अभिलाष, सही परिभाषा ही bible में लिखा हुआ है, बाकी और किसी धर्म में नहीं लिखा हुआ है। bible ही सिर्फ एक ऐसा पुस्तक है जिसमें आपको ये बात बताया गया है प्रेम के बारे में। और बाकी तो बहुत सारे आ, मतलब उदाहरण दे रहे हैं, लैला मजनू का प्रेम, इसका प्रेम, उसका प्रेम। प्रेम वो नहीं है। प्रेम का सही मायने पहला कुरिन्थी तीसरा तेरह अध्याय में बताया गया। तो जो ये होली है इसे हमें नहीं मनाना है। ये शैतान जो है बुद्धि भ्रष्ट करने वाली बात करेगा आपके जीवन में बहुत सारी परेशानी। और क्योंकि आप समझ जाइए, पत्नी पत्नी christian है, मसीह में है प्रभु, और पति जो है मसीह में नहीं है, तो वो होली मनाएगा। लेकिन आप बोलोगे अब मैं कैसे करूं, मेरा पति तो मान रहा नहीं है। तो देखिए यहाँ पर सिचुएशन ऐसा होता है, आपके मन में क्या है ये मायने रखता है। परमेश्वर मन का जांचने वाला है, वो तन का जांचने वाला नहीं है, मन का जांचने वाला है। तो अगर आपने मना कर दिया, अरे जब आप अपने परिवार में बहुत सारी चीज़ों के लिए मना करते हो कि मैं ये नहीं खाऊंगी, मैं ये नहीं पीऊंगी, मेरे को ये खरीद के दो, मेरे को, तो आप जीत क्यों नहीं कर सकते कि मैं नहीं मनाऊंगी? नहीं मनाऊंगी मतलब नहीं मनाऊंगी। ये हमारे पास गट्स होना चाहिए। हर चीज के लिए हम जीत करके अपने परिवार को मना लेते हैं। गाड़ी खरीद के दो, मैं ये स्कूल में पढ़ूंगी, मैं नहीं पढ़ूंगी, अब मैं यहाँ जाऊंगी, मैं जाना चाहती हूँ, मेरे को ये खरीद कर दो, मेरे को ये करूंगी, मैं ये नहीं खाती, मैं वो खाती हूँ, मैं ऐसा है वैसा है, लंदर फंदर बहुत सारी बातों के लिए हम जीत कर लेते हैं। लेकिन जब हम पति मसीह है या पत्नी मसीह है तो हम क्यों नहीं मना पाते हैं, हम क्यों नहीं बोल पाते हैं? हमें बोलना है, परमेश्वर के लिए लड़ना है, हमें अपने इच्छाओं को मारना है। ये सारी बातें हमें याद रखना है और हमें अपने जीवन को पाक पवित्र और शुद्ध रखना है। तो आज हमें आज के बाद ये ठानना है कि मनुष्य की बनाई हुई रीति विधियों को नहीं मानना है, ठीक है। तो आज के लिए हमारा यही शिक्षा था कि हमें कोई भी मनुष्य की रीति विधियों को परमेश्वर के विरुद्ध में जा करके नहीं मनाना है। दोस्तों ये जो मतलब होली मतलब ये त्यौहार जो है, लोग इसको मतलब हम बोलेंगे भी कि मसीह लोग ना मनाएं, मसीह, लेकिन बहुत सारे मसीह लोग हैं इसको मनाते हैं। ये वीडियो से हमें यही शिक्षा मिलता है कि हम किस प्रकार से अपने मसीह जीवन को ग्रोथ कर सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल में कमेंट भी करें कि आपको कौन-कौन से विषय पर कैसे-कैसे वीडियो चाहिए, हम बना करके आपको देंगे और बताएंगे परमेश्वर के वचन के अनुसार। तो दोस्तों और भी बहुत सारे नए बातों के साथ हम मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए हम आपसे अलविदा चाहते हैं। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।